जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं ऑयल इंडिया लिमिटेड की तरफ से एक नया रिक्रूटमेंट का नोटिफिकेशन जारी किया गया, जो कि परमानेंट जॉब की ये वैकेंसी निकल के आ रही, जिसके बारे में आपको पूरी जानकारी स्टेप बाय स्टेप देने वाले हैं। तो वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले आप यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट नंबर और यहाँ पर जो रिलीज किया गया इसका एडवर्टाइजमेंट, उसका यहाँ पर डेट आप देख सकते हैं। 28/3/2023 को ये नोटिफिकेशन जारी किया गया, जिसमें ITI पास छात्र फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। तो यहाँ पर फॉर्म को अप्लाई कैसे करना है और इसमें कितने उम्र के छात्र फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे और फॉर्म भरने की अंतिम तिथि क्या है, सारी जानकारी आपको देने वाले इस वीडियो के माध्यम से। तो वीडियो को आप बिल्कुल कंप्लीट देखिएगा। थोड़ा सा आप यहाँ पे स्क्रॉल करते हुए नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको पोस्ट कोड और यहाँ पर पोस्ट के जो क्वालिफिकेशन है वो सारी डिटेल्स में आपको जानकारी देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आपको सीरियल नंबर बताया गया है और यहाँ पर पोस्ट कोड इस कॉलम में बताया गया है। और यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर आपका जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन रखा गया उसके बारे में इन्होंने जानकारी दी है और टोटल सीट इसमें कितनी खाली है ये यहाँ पर आपको जानकारी देखने को मिल जाती है। तो पहले नंबर पे आपको जो देखने को मिला है यहाँ पर देखिए pass tenth plus two with physics chemistry and mathematics से आपका ये सब्जेक्ट होना चाहिए। और यदि आपने गवर्नमेंट से यहाँ पर कर रखा है 10वीं पास गवर्नमेंट कॉलेज से, तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा जो पोस्ट आपको देखने को मिल जाता है ये आपका एम डी एल वन टू शून्य टू थ्री आपको पोस्ट कोड पे यहाँ पर देखने को मिल जाता है। ट्रेड सर्टिफिकेट जो कि मैकेनिक डीजल वाले फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे और यहाँ पर गवर्नमेंट से आपका होना चाहिए आईटीआई, ध्यान रखिएगा आपका किसी भी इंस्टीट्यूट से नहीं होना चाहिए, गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट से आपका होना चाहिए। और दूसरी बात यहाँ पर 10वीं क्लास आपका कंप्लीट होना चाहिए। इसके बाद तीसरे नंबर पे आपको देखने को मिल रहा है trade certificate in fitted trade से, ये भी गवर्नमेंट से आपका होना चाहिए और साथ में 10वीं पास आपका यहाँ पर सर्टिफिकेट लगेगा और टोटल सीट आपको यहाँ पर 28 देखने को मिल रही है। फोर्थ नंबर पे आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पर जो कि आईटीआई के छात्र फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, जिसमें जो यहाँ पर रखा गया 2 ईयर का ड्यूरेशन यहाँ पर रखा गया, गवर्नमेंट आपके पास होना चाहिए, गवर्नमेंट से कॉलेज से होना चाहिए और यहाँ पर ट्रेड सर्टिफिकेट से आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें आप किसी भी ट्रेड से आईटीआई किए तो आप यहाँ पर फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। 5 नंबर पे आपको जो देखने को मिला इसमें वेल्डर्स ट्रेड से जो छात्र आईटीआई के हैं उनका यहाँ पर सर्टिफिकेट लगने वाला है, ट्रेड सर्टिफिकेट, जिसमें वेल्डर वाले फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। इसमें सीट यहाँ पर कम देखने को मिले, टोटल यहाँ पर 3 ही सीट खाली देखने को मिले, लेकिन आप यहाँ पर सीट पे ध्यान न दीजिए, केवल आपको एक सीट पे फॉर्म को अप्लाई करना है, तो आप फॉर्म को अप्लाई जरूर कीजिएगा। अगला जो यहाँ पर सीट आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पर इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक ट्रेड से आप यहाँ पर देखिए, जिसमें यहाँ पर गवर्नमेंट से यहाँ पर आईटीआई मांगा गया और 10वीं पास भी आपका गवर्नमेंट बोर्ड से ही होना चाहिए, मतलब कि सरकारी आपका मान्यता प्राप्त हो, ऐसे आप यहाँ पर कॉलेज से आईटीआई किए हैं तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और 10वीं पास भी आपका जो होना चाहिए गवर्नमेंट से मान्यता प्राप्त आपका कॉलेज होना चाहिए।
नीचे आएंगे तो यहाँ पर अगला जो पोस्ट कोड आपको जो देखने को मिल रहा है, जिसमें यहाँ पर पेमेंट आपको बत्तीस हज़ार से स्टार्टिंग किया जाएगा और एक लाख सत्ताईस हज़ार पर मंथ आपको देने की बात कही गई है। जिसमें जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन रखा गया वो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है और साथ में यहाँ पर टोटल कितनी सीटें ये भी आपको जानकारी देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर सेवन नंबर पे आपको जो देखने को मिला इसमें बीएससी वाले फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे जो छात्र फिजिक्स केमिस्ट्री और यहाँ पर मैथमेटिक्स से किए हैं और प्लस उनका इस पोस्ट से थ्री ईयर का यहाँ पर जो होना चाहिए आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन के साथ साथ क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस भी मांगा गया। ये काफ़ी अच्छी बात इन्होंने की, जिनके पास एक्सपीरियंस है उन लोगों का यहाँ पर डायरेक्ट हो जाएगा और इसमें टोटल आपको 20 सीट खाली देखने को मिल जाती है। आठवां जो आपको यहाँ पर पोस्ट देखने को मिल रहा है, इसमें आपका टू ईयर का ड्यूरेशन रखा गया और इसमें आपका दसवीं पास होना चाहिए और किसी भी गवर्नमेंट आईटीआई से आपने कंप्लीट कर रखा है, किसी भी इंस्टीट्यूट से आपने प्राइवेट से या गवर्नमेंट से, तो आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। इसमें जो यहाँ पर आपको जो यहाँ पर पोस्ट देखने को मिल रहा है, इसमें बॉयलर का पोस्ट है, जिसमें आपको first class boiler attendant certificate आपके पास होना चाहिए। नाइन्थ नंबर पे आपको देखने को मिल जाता है बीएससी नर्सिंग पोस्ट, इसमें आपको बेसिक बीएससी नर्सिंग पीबी बीएससी के अंतर्गत आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे यदि आपने टू ईयर का एक्सपीरियंस भी साथ में कंप्लीट कर रखा है तो। तो इस तरह से आपको यहाँ पर कुछ पोस्ट देखने को मिले। ज़्यादातर इसमें जो आपको सीट देखने को मिले यहाँ पर जो छात्र डिग्री डिप्लोमा कंप्लीट कर चुके उनके लिए यहाँ पर सीट खाली देखने को मिल रही है। बाकी आईटीआई छात्रों के लिए भी यहाँ पर सीट खाली है। अब यहाँ पर बात करते हैं फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है और फॉर्म भरते समय उम्र इसमें कितनी रखी गई है। तो आप यहाँ पर उम्र के बारे में जानकारी देख सकते हैं। इसमें अलग-अलग जो यहाँ पर पोस्ट रखा गया उसके लिए अलग-अलग यहाँ पर उम्र रखा गया। जैसे कि एज लिमिट वाले यहाँ पर कॉलम के नीचे आप पढ़ेंगे, इसमें साफ तौर पर लिखा गया यहाँ पर पोस्ट कोड और इसमें जनरल का उम्र कितना होना चाहिए और एससी का उम्र कितना होना चाहिए और एसटी का उम्र कितना होना चाहिए और जो छात्र ओबीसी के अंतर्गत आ रहे हैं उनके लिए उम्र कितना रखा गया है। तो सारी जानकारी इन्होंने स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर दे रखी है। तो यहाँ पर आपका जो उम्र होना चाहिए जनरल के लिए जैसे कि अठारह से यहाँ पर तीस तक होना चाहिए, ओबीसी के लिए अठारह से पैंतीस है, एससी के लिए यहाँ पर अठारह से पैंतीस है और एसटी यहाँ पर देखने को मिल जाता है एनसीएल के लिए जो यहाँ पर तैंतीस रखा गया है। तो कुछ इस तरह आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। नीचे आप आएंगे साथ ही स्क्रॉल करते हुए तो आपको यहाँ पर इसके बारे में कुछ अदर जानकारी जैसे कि कैसे इसमें सिलेक्शन आपका होगा। तो इसमें जो आपका होगा सीबीटी एग्जाम होगा, क्योंकि इन्होंने साफ तौर पे लिखा है कि the circle date will be called for the computer based test. कहने का मतलब ये कि जो भी आप फॉर्म भरते समय ईमेल आईडी या मोबाइल नंबर आप इसमें फिल करेंगे उसके जरिए आपको पता चल जाएगा कि आपका एग्जाम कब होने वाला है, क्योंकि इसका एडमिट कार्ड जारी होगा। जैसे आप अदर जो गवर्नमेंट एग्जाम आप देते हैं सेम आपका यहाँ पर प्रोसेस आपका होने वाला है। नीचे आप आएंगे स्क्रॉल करते हुए तो इसका पैटर्न क्या होने वाला है इसके बारे में इन्होंने जानकारी दे रखी है। तो यहाँ पर दो पार्ट में आपको यहाँ पर जानकारी दे रखी है। यहाँ पर ए बी सी और यहाँ के अंतर्गत जिसमें आपको यहाँ पर इंग्लिश का ऐसे क्वेश्चन आएंगे जनरल नॉलेज से क्वेश्चन आएंगे, अवेयरनेस से क्वेश्चन आएंगे, जिसमें आपका यहाँ पर बीस परसेंटेज आपको लाना अनिवार्य है। इसके बाद रीजनिंग से रहेंगे, अर्थमेटिक से रहेगा, न्यूमेरिकल रहेगा। इसके बाद यहाँ पर आपको जो देखने को मिलता है बीस परसेंट इसमें भी लेना अनिवार्य है। इसके बाद यहाँ पर आपको कुछ जनरल नॉलेज से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो कि बेसिक आपका रीजनिंग टाइप का क्वेश्चन आएगा, इसमें आपका साठ रहेगा और टोटल आपको यहाँ पर जो देखने को मिले सौ, इसमें आपको सौ क्वेश्चन आएंगे और सौ नंबर का इसमें जो आपका होने वाला है एमसीक्यू क्वेश्चन होने वाला है, तो ध्यान रखिएगा। नीचे आप आएंगे साथियों तो यहाँ पर क्या क्या डॉक्यूमेंट लगने वाला है इसके बारे में इन्होंने जानकारी दे रखी है। इसमें जो आपका डॉक्यूमेंट लगने वाला है, जैसे कि आपका आइडेंटिटी आपको लगेगा, जैसे कि आधार कार्ड, पैन कार्ड और साथ में आप जिस क्वालिफिकेशन पे फॉर्म को अप्लाई करें उसका सर्टिफिकेट लगने वाला है। तो किस इस तरह आपका फॉर्म भरा जाएगा। नीचे आप आएंगे साथ ही स्क्रॉल करते हुए तो यहाँ पर बताया गया कि इसका फॉर्म कब से भरना स्टार्ट हुआ है और फॉर्म भरने का इसका अंतिम तिथि क्या रखी गई है और फॉर्म का फीस कितना रखा गया है। तो आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, यहाँ पर साफ तौर पर लिखा गया जनरल ओबीसी कैंडिडेट के लिए यहाँ पर दो सौ रुपये चार्ज है, प्लस इसमें जीएसटी चार्ज भी रखा गया है। बाकी जो अदर जो कैंडिडेट एससी के अंतर्गत आ रहे हैं उनके लिए यहाँ पर कोई भी चार्ज नहीं रखा है, बिल्कुल फ्री फॉर्म है, वो लोग भी अप्लाई कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में। यदि यहाँ पर बात करें कब से फॉर्म भरना स्टार्ट हुआ है तो अट्ठाईस तीन दो हज़ार तेईस से इसका फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुका है और पच्चीस चार दो हज़ार तेईस तक ये आपका फॉर्म भरा जाएगा। यदि आप कहेंगे तो मैं इस पर वीडियो भी बना दूंगा कि आप मोबाइल से कैसे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं।